नमस्कार दोस्तों, Easy Naukri youtube channel पर आप सभी दोस्तों का हार्दिक स्वागत है। सभी EXAMS की तैयारी के लिए मैथमेटिक्स की हमारी सीरीज चल रही है, जिसका 19वां भाग लेकर मैं आपके सामने हाजिर हूँ। प्रतिशतता या percentage जो हमारा चैप्टर हमने पिछले अध्याय में भी देखा, उसमें हमने आपको थोड़े से बेसिक क्वेश्चंस बताए थे। आज इस अध्याय में हम मॉडरेट टाइप के क्वेश्चंस आपको बताएंगे। निश्चित रूप से शॉर्ट ट्रिक के माध्यम से हम उन क्वेश्चंस को करेंगे, क्योंकि एग्जाम में आपके पास ज़्यादा समय नहीं होता, चंद सेकंड में ही उनका जवाब देना होता है। वीडियो अच्छा लगे तो प्लीज़ लाइक कीजिएगा और सभी सीरीज़ को हमारी को ज़रूर देखिएगा, क्योंकि यहाँ से बहुत सारे जो टिप्स एंड tricks हैं वो अब आपको मैथमेटिक्स के लिए ज़रूरी हैं, वो यहाँ से ज़रूर मिलेंगे। तो चलिए शुरू करते हैं। तो दोस्तों, प्रतिशतता जो हमारा चैप्टर चल रहा है उसका कुछ मॉडरेट भाग जो मैं रह गया था वो मैं आपके सामने लेकर आ रहा हूँ। देखिए क्वेश्चन है, एक आदमी अपनी आय का 45% राशन पर, 15% कपड़ों पर और 20% अन्य मदों पर खर्च करता है। यदि उसके पास 75 रुपये बचते हों तो उसकी आय क्या होगी। देखिए हम बेसिक कॉन्सेप्ट क्या करते थे, एक्स मान लेते थे किसी व्यक्ति की आय, उसका 45% पैंतालीस बटे सौ कर देते थे, फिर पंद्रह बटे सौ कर देते थे, इसके बाद बीस बटे सौ कर देते थे, उसके बाद फिर, फिर सेवेंटी फाइव रुपीज़ इस तरह से बचते थे। देखिए इस ट्रेडिशनल मेथड पर नहीं जाना, आपको एग्जाम में जल्द से जल्दी क्वेश्चन करना है। तो दोस्तों हम यहाँ मान लेते हैं कुल आय या कुल इनकम। तो कुल इनकम इसका लिए एक फॉर्मूला है सीधा। देखिए बचत कितने की हो रही है, तो यहां होता है बचत पिचहत्तर रुपए की, यहां हमने रख दिया पिचहत्तर बटे कुल, हमने 100 में से ही ये सारी चीजें हो रही हैं, 100 में से ही हो रही हैं ये चीजें, 100 माइनस कुल कितना उसने मद जो है वो कितनी मदें जो खर्च कर दी, जैसे 45 राशन पर कर दी, 15 कपड़ों पर कर दी, 20% अन्य मदों पर खर्च कर दी। ठीक है, तो 100 में से इन मदों को दोस्तों घटा देंगे सीधा सीधा। तो बचत कितनी की हुई, 75 की, 45 और 15 60, 60 और 20 80, यानी कि 100 में से 80 गया तो ये बचा 20 गुणा 100। ये फॉर्मूला है दोस्तों, याद रख लीजिएगा। ठीक है, बचत बटे 100 माइनस जितने भी मदे, जितना भी percentage उसने खर्च किया उसको हम घटा देंगे, तो सीधा सीधा हमारा जो जवाब है वो आपके सामने उपस्थित होगा। तो 20 पंजे 100 और 75 पंजे होते हैं 375। तो सिंपल है दोस्तों, कुछ भी नहीं करना, कुल आय बराबर बचत बटे 100 माइनस जो भी percentage में जिस जितना भी खर्च किया गुणा 100 कर देंगे, कुछ भी नहीं करना। ठीक है, चलिए अगले सवाल की ओर चलते हैं। इस सवाल से और बहुत सारी चीजें समझ में आएंगी। रमेश अपनी आय का ठीक 40% भोजन पर, शेष 50% हिस्सा यातायात पर, शेष का 30% हिस्सा कपड़ों पर खर्च करता है। यदि वह प्रतिमाह 2520 रुपये बचाता है तो उसकी मासिक आय क्या होगी। यहां भी दोस्तों टोटल इनकम निकालना है, तो मासिक आय बराबर, देखिए कितने कितना खर्च कर रहा है। देखिए माना कि 100 रुपये पर पहले में अपनी आय का 40 परसेंट हिस्सा, यानी कि 100 माइनस चालीस, यही तो मतलब हुआ, ठीक है, गुणा, क्योंकि ये शेष, ये जो शेष लग रहा है ना, इसका अर्थ गुणा हो जाएगा यहां पर, ठीक है। उसके बाद अब जो शेष आए उसका 50 परसेंट हिस्सा गुणा कितना शेष का, फिर दोबारा से 30 परसेंट हिस्सा, यानी कि 100 माइनस तीस गुणा 100 गुणा जो बचत है, क्षमा करें, जो बचत है यानी कि पच्चीस सौ बीस रुपये। इस फॉर्मूले को आप टिक कर दिए। अगर पूछा जा रहा है रमेश अपनी आय का चालीस प्रतिशत हिस्सा भोजन पर, शेष का ये शेष आएगा तो यहां मल्टीप्लाई आएगा, फिर यहां शेष आ गया फिर मल्टीप्लाई आएगा, और लास्ट में जो बचत है वो आपकी रख दी जाएगी। सिंपल है, टोटल आय यहां से निकल जाएगी। तो सौ बटे सौ में से चालीस गए साठ, सौ में से पचास पचास गुणा सौ में से तीस गया सत्तर, और कुल बचत कितने की है, पच्चीस सौ बीस रुपये की। सिंपल है, इसे यहाँ से सॉल्व कर लेंगे और आपका जो जवाब है वो आ जाएगा। पाँच पंजे पच्चीस, पाँच चौका बीस, सबको मल्टीप्लाई वगैरह करेंगे, ठीक है। तो आपका मैं जवाब यहाँ लिख दे रहा हूँ बारह हज़ार। आप क्वेश्चन को पॉज करके करिएगा, ठीक है। इस फॉर्मूले को लगाएंगे तो टोटल इनकम का जो अगर शेष में से अगर माइनस होती है या शेष जो खर्च करता है तब इस तरह से मासिक आय आप निकाल सकते हैं। चलिए अगले क्वेश्चन की ओर चलते हैं। ये क्वेश्चन बहुत एग्जाम में पूछा जाता है। यदि किसी परीक्षा में छत्तीस प्रतिशत विद्यार्थी हिंदी में, सैंतालीस प्रतिशत विद्यार्थी अंग्रेजी में अनुत्तीर्ण हुए हैं तो दोनों परीक्षाओं में बाईस प्रतिशत विद्यार्थी अनुत्तीर्ण रहे हैं, तो दोनों विषयों में उत्तीर्ण होने वाले छात्रों का क्या प्रतिशत होगा? दोस्तों इस प्रकार के जो प्रश्न होते हैं ना, इन्हें अगर जल्दी से जल्दी आपको हल करना है ना, तो जो दो दोनों अनुत्तीर्ण जो प्रतिशत है ना, जैसे हिंदी और अंग्रेजी में, तो इन दोनों को जोड़ के, इन दोनों को जोड़ के और उन जो विद्यार्थी दोनों विषय में उनको घटा देना है। उसके बाद जो उत्तीर्ण छात्रों का प्रतिशत है उसे सौ में से माइनस कर देना है, तो आपको जो उत्तीर्ण छात्रों का जो प्रतिशत है वो आ जाएगा। तो देख लेते हैं, मैं समझा देता हूं इसे। देखिए कुल अनुत्तीर्ण, पहले हमें देखना है कुल कितने छात्र अनुत्तीर्ण हुए, कुल कितने छात्र अनुत्तीर्ण हुए। तो कुल अनुत्तीर्ण का percentage हम निकालेंगे, तो पहले यहाँ से देखेंगे हिंदी और अंग्रेजी में, तो एक में हुए छत्तीस प्रतिशत, एक में हुए सैंतालीस प्रतिशत, ठीक है। दोनों का हम जो है योग कर लेंगे और माइनस दोनों में जो अनुत्तीर्ण हुए उसे घटा देंगे, इन दोनों का योग करके और बाईस को घटा देंगे, तो सात और छः तेरह और चार और तीन सात और एक आठ, तिरासी माइनस बाईस, इसको घटाएंगे तो आ जाएगा सिक्सटी वन। तो ये आ गया दोस्तों अनुत्तीर्ण छात्रों का प्रतिशत। अब उत्तीर्ण छात्रों का निकालना है तो दोस्तों 100 में से इकसठ परसेंट को हम माइनस कर देंगे तो हमारा आ जाएगा उनतालीस प्रतिशत। इतने छात्र जो हैं वो उत्तीर्ण होने वाले छात्र थे। सिंपल है दोस्तों, कुछ भी नहीं है। दोनों अनुत्तीर्ण छात्रों का प्रतिशत जोड़कर दोनों में अनुत्तीर्ण जो छात्रों का कुल प्रतिशत दो समाहित प्रतिशत है उसे घटा देंगे और उत्तीर्ण छात्रों के लिए 100 में से जो भी अनुत्तीर्ण उन दोनों का अंतर आएगा उसको हम घटाकर उत्तीर्ण छात्रों का प्रतिशत निकाल सकते हैं। अगले क्वेश्चन की ओर चलते हैं। देखिए, राम किसी परीक्षा में उनतीस प्रतिशत अंक प्राप्त करता है, वह छह अंकों से फेल हो जाता है। एक अन्य परीक्षा में एक अन्य विद्यार्थी तैंतालीस प्रतिशत अंक प्राप्त करता है, जो कि उत्तीर्ण होने के न्यूनतम अंक से आठ अंक अधिक है। परीक्षा में कुल अंकों की जो है वो संख्या बतानी है। तो देखिए, इसके लिए सिंपल है, एक फॉर्मूला है। कुल अंक जब भी पूछा जाए परीक्षा में, या ये फॉर्मूला लगा दीजिएगा, कुल अंक बराबर कम अंक प्लस माइनस ज्यादा अंक प्लस माइनस आएगा। अगर न्यूनतम कहा जाए तो माइनस हो जाएगा और कहा जाए तो प्लस हो जाएगा, और दिए गए percentage का अंतर गुणा सौ, इस फॉर्मूले में पुट कर देंगे हम अपनी इक्वेशन, हमारा पूरा सवाल क्लियरली हो जाएगा। ठीक है, तो देखिए पुट करते हैं। देखिए कम अंक कितने आए, कितने अंकों से फेल हो रहा है, छह अंकों से। कितने न्यूनतम अंक और अधिक चाहिए, आठ अंक और अधिक चाहिए, ये प्लस हो गया इसीलिए। अगर ये कहता कितने अधिकतम अंकों से, कितने न्यूनतम अंकों के लिए तो माइनस हो जाता। दिए परसेंट का अंतर तैतालीस माइनस उनतीस कितना हुआ, ये बन गया चौदह, ठीक है, गुणा सौ। तो दोस्तों चौदह बटे चौदह गुणा सौ, ये चौदह से जोड़े तो दोस्तों परीक्षा कुल अंकों की जो संख्या थी वो आ गई सौ अंकों की। जो परीक्षा थी वो कुल सौ अंकों की थी। चलिए अगले सवाल की ओर चलते हैं। देखिए एक क्वेश्चन है, एक चुनाव में जीतने वाले उम्मीदवार को कुल डाले गए वोटों का कुल छप्पन प्रतिशत प्राप्त हुआ और वो दो हज़ार चार सौ छियानवे वोटों से जीत गया। यदि चुनाव क्षेत्र में केवल चौंसठ परसेंट महिलाएँ थी तो वोट डालते समय चुनाव क्षेत्र में कुल मतदाताओं की जो संख्या है वो कितनी थी। सिंपल है दोस्तों, हारे हुए उम्मीदवार का हम यहाँ से निकाल लेंगे। उम्मीदवार को वोट कुल मिले, इसे जब जीतने वाले को छप्पन मिल रहे हैं तो हारने वाले को कितने मिलेंगे, सौ माइनस छप्पन यानी कि चवालीस प्रतिशत, और चौंसठ प्रतिशत का छप्पन माइनस चवालीस बराबर दो हज़ार चार सौ छियानवे वोटों से ये जीता, ठीक है, चौंसठ का, ठीक है। अब हंड्रेड परसेंट पर निकालेंगे तो दो हज़ार चार सौ छियानवे बटे चौंसठ गुणा बारह गुणा सौ, इस इक्वेशन को सॉल्व कर लेंगे, हमारा जवाब आ जाएगा। जो सही जवाब आएगा वो आ जाएगा बत्तीस हज़ार पाँच सौ। ठीक है, समझ में आ गया? जो हारे उम्मीदवार थे आपके चवालीस आ गए। ठीक है, अब कुल मतदाताओं ने वोट ही चौंसठ परसेंट लोगों ने दिए, महिलाओं ने। ठीक है, महिलाओं का निकालना है तो छप्पन, इन दोनों का अंतर और दो हज़ार चार सौ छियानवे वोट उसे वोटों से जीत गया। तो हंड्रेड परसेंट कितने मतदाताओं ने चुनाव क्षेत्र में कितने मतदाताओं ने की जो संख्या है वो कितनी थी, तो यहाँ से इक्वेशन हम सॉल्व कर लेंगे। चलिए अगले क्वेश्चन की ओर चलते हैं। अगला क्वेश्चन है, एक आदमी अपनी आय का तीस प्रतिशत बचत करता है, यदि उसकी आय में बीस प्रतिशत की कमी हो जाए और खर्चों में कुल कितने प्रतिशत की कमी करी जाए तो उसका बचत पहले जैसा हो। तो दोस्तों इस क्वेश्चन को करने के लिए सीधा है, सिंपल है, माना कि आय हमारी है हंड्रेड परसेंट, खर्च कितना है दोस्तों, खर्च है हमारा सत्तर प्रतिशत। ठीक है, तीस परसेंट की जब बचत करता है तो कितना खर्च होगा, सत्तर। ठीक है, खर्च प्लस बचत, देखिए आप सभी को मालूम है खर्च प्लस बचत बराबर कुल आय, ये होती है। ठीक है, अब वो खर्च तीस प्रतिशत की कर रहा है तो बचत तीस परसेंट की कर रहा है तो खर्च उसका तीस सत्तर परसेंट है। अब जो आय है उसमें बीस परसेंट की उसकी कमी हो रही है। ठीक है, तो देखिए सिंपल है, इसके लिए कुछ नहीं करना, तो इसमें करना है सौ गुणा बीस बराबर सत्तर गुणा एक्स प्लस तीस गुणा जीरो। इस फॉर्मूले को पुट कर दीजिए, आपका जवाब आ जाएगा। कितने परसेंट की, सौ में से कितने परसेंट की कमी हो रही है, बीस प्रतिशत की। पहले कितना था, सत्तर गुणा बचत कितनी करता था, सत्तर गुणा एक्स की, माना कि एक्स आया है तो ठीक है, और उस आय पर जो खर्च जो है वो पहले जैसा हो, यानी कि बचत जो है वो पहले से हो, यानी कि तीस गुणा जीरो, तो सही जवाब आ जाएगा एक्स का अट्ठाईस दशमलव पाँच सात प्रतिशत। उसका जो बचत प्रतिशत होगा वो तीस से घटकर हो गया अट्ठाईस दशमलव पाँच सात प्रतिशत। इसको आप लगा देंगे इस फॉर्मूले को, डायरेक्ट फॉर्मूले को, तो यहाँ से आपका सही जो जवाब है वो आ जाएगा। चलिए ये सवाल बहुत आता है, यदि किसी शहर की जनसंख्या सत्रह लाख चौंसठ हजार चार सौ है, यदि पाँच परसेंट की इसमें वृद्धि हो जाए तो दो वर्ष बाद शहर की जनसंख्या, दोस्तों ये डायरेक्ट फॉर्मूले पर आधारित है। देखिए दो वर्ष बाद शहर की जनसंख्या डायरेक्ट ही निकाल लेंगे, आपने पढ़ा भी होगा, ये पी वन प्लस आर बटे सौ प्लस माइनस होते हैं ये की पावर टी, इस फॉर्मूले में पुट कर देंगे आपका जवाब आ जाएगा। तो सत्रह चौंसठ, ठीक है, गुणा वन प्लस पाँच बटे सौ की होल स्क्वायर, इसे पुट कर देंगे, आपका जवाब आ जाएगा। ठीक है, चलिए एक क्वेश्चन और देख लेते हैं। यदि किसी शहर जनसंख्या शहर की जनसंख्या दस हज़ार थी और पुरुषों की जनसंख्या में छः परसेंट की वृद्धि, महिलाओं की संख्या में पाँच परसेंट की वृद्धि हो तो शहर की कुल जनसंख्या दस हज़ार पाँच सौ चालीस हो जाती है। तो शहरों महिलाओं की संख्या क्या होगी, शहर में महिलाओं की संख्या क्या होगी? तो दोस्तों आप सभी को मालूम है दस हज़ार पाँच सौ चालीस बढ़ोतरी के बाद हो रही है। ठीक है, पहले कितनी थी? दस हज़ार थी। कुल कितने की बढ़ोतरी हुई? पाँच सौ चालीस की। ठीक है, तो वृद्धि परसेंट कितना हो जाएगा? कितने की वृद्धि हुई? 540 की हुई थी दस हज़ार पर, तो बराबर 5.4 परसेंट ये टोटल वृद्धि हो गई। पुरुष कितने, मेल कितने, फीमेल कितने? ठीक है, तो पहले थे 6 परसेंट की वृद्धि हो रही थी और उसके बाद 5 परसेंट की। ठीक है, तो यहाँ से हम मिश्रण नियम लगाएंगे तो कुल 5.4 परसेंट की वृद्धि। ठीक है, तो इसमें से डी माइनस एम आपने पढ़ा होगा मिश्रण वाला, नहीं होगा तो मैं अगले चैप्टर में बताऊंगा। इसमें से इसे जो छोटी वाली है इसे घटा देंगे और इसमें से इसे घटा देंगे, तो सिक्स माइनस फाइव पॉइंट फोर, तो जो हमारा अनुपात जो आ जाएगा वो आ जाएगा ज़ीरो पॉइंट सिक्स फोर बटे ज़ीरो पॉइंट सिक्स, तो फोर बाई सिक्स। ठीक है, ठीक है, अब चार और छः दोनों महिलाओं और पुरुषों का अनुपात हो गया, ये हो गया टोटल दस के बराबर, तो दस बराबर है दस हज़ार के, जो हमारी शहर की जनसंख्या थी। तो छः बराबर कितने के होगा? तो दस हज़ार गुणा, क्योंकि महिलाओं के पूछा है हमें, गुणा छः बटे दस, यानी कि छः हज़ार की।